इस Question में हमें चार डिफरेंट डाइसेस दिए गए हैं और हमसे पूछा है कि थ्री के ऑपोजिट फेस पे क्या होगा, कौन सा नंबर होगा बेसिकली। तो हमें क्या करना है, एक तो तरीका है कि आप वैसे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज चेक करें, या फिर एक और तरीका है कि अगर आपको थ्री कहीं ऑप्शन में दिख रहा है, पिछले Question में हमें ऑप्शन में नहीं दिख रहा था थ्री, इसलिए हम उसको सॉल्व नहीं कर पाए ऐसे इस वाले तरीके से। मैं एक और तरीका आपको बताता हूँ क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज देखने के बजाय, जो फेसेज एडजेसेंट होंगी वो ऑपोजिट नहीं होंगी, इस तरीके से भी आप फाइंड कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट फिगर में देखते हैं तो थ्री एडजेसेंट है वन एंड सिक्स, सेकेंड में थ्री नहीं है, थर्ड वाले में है सिक्स एंड फोर, यानी थ्री के ऑपोजिट कौन कौन नहीं हो सकता, सिक्स नहीं हो सकता, वन नहीं हो सकता और फोर नहीं हो सकता। अगले वाले में फाइव है ऑपोजिट में और वन है, यानी फाइव भी ऑपोजिट नहीं हो सकता, सॉरी एडजेसेंट में। तो सिक्स, वन, फोर और फाइव ये थ्री के ऑपोजिट हो ही नहीं सकते, तो एक ही नंबर बचता है वो है टू, जो कि थ्री का ऑपोजिट होगा और ये ऑप्शन है हमारा बी। तो इस तरीके से भी आप डाइस के Question को सॉल्व कर सकते हैं। अगर हमें वो नंबर दिख रहा है फेस पे जो हमसे जिसके ऑपोजिट पूछा गया है और मल्टीपल डाइस दिए गए हैं, तो आप इस तरीके से जा सकते हैं, एडजेसेंट देख लीजिए और बाकी का जो बचेगा वो ऑपोजिट हो जाएगा।